रात के 12 बजे का नाम सुनते ही मेरे जिस्म में एक झुंझुनाहट पैदा हो जाती है। एक डर का अनुभव मुझे सताने लगता है, क्योंकि घटना ही उस रात कुछ ऐसी घट गई थी। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Horror kahani को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो के अंत में मेरे प्यारे सब्सक्राइबर का नाम है जो कमेंट करते हैं, आप भी कमेंट करें, अगली वीडियो में आपका भी नाम होगा। उस रात घर पर मैं अकेला था। मेरा पूरा परिवार एक रिश्तेदार के यहां शादी पे गया हुआ था। मेरी तबीयत कुछ खराब थी, बुखार सा अनुभव हो रहा था, सो मैं घर पर ही रह गया। मां ने खाने के लिए बनाकर घर में रख दिया था, सो मुझे खाकर बस सोना था। सभी रिश्तेदार के यहां चले गए थे। तकरीबन 10 बजे मैंने खाना खाया और बेड पर लेट गया। टीवी में चैनल बदल बदल कर इधर से उधर सीरियल देखने लगा। कभी फिल्म लगाता, कभी सीरियल, मजा नहीं आ रहा था। तभी मुझे एक सीरियल नजर आई, आहट, जिसमें कुछ डरावने सीन आते हैं। मुझे खूब मजा आता था देखने का। मैंने आहट लगाकर देखना शुरू कर दिया। साढ़े ग्यारह बज रहे थे। मुझे थोड़ा थोड़ा डर का अनुभव होने लगा। कुछ ऐसे डरावने सीन देखकर मेरी हालत पस्त हो गई। मैंने टीवी बंद कर दी। एक चद्दर रखा हुआ था, मैंने उसे ओढ़ लिया और चद्दर के अंदर से ही मैंने घड़ी पर नजर डाली। बारह बजने में अभी कुछ देर बाकी था। मेरी आंखें लग गई। थोड़ी ही देर में टन टन की आवाज के साथ मेरी नींद खुल गई। मैं चौंक कर उठकर बैठ गया। मैंने घड़ी की तरफ देखा, बारह बज रहे थे। टन टन की आवाज घड़ी से आ रही थी। मैं फिर लेट गया और चद्दर तान ली। घर में रोशनी थी, लाइट मैंने बंद नहीं की थी, मुझे डर लग रहा था। तभी मेरे छत पर धमधम की आवाज सुनाई पड़ी। मैं और चौकन्ना हो गया। डर तो पहले से था और आहट देखकर और फटी पड़ी थी और धमधम की आवाज से हालत पस्त। ऐसा लग रहा था जैसे सीढ़ी से कोई बार बार ऊपर जाता है और नीचे आता है। और डरावना। मैं चद्दर के अंदर से ही घड़ी पर नजर गड़ाए हुए था। सोच रहा था कब सुबह हो जाए, कब मेरी जान बच जाए। चिल्लाना चाहता था पर चिल्ला ही नहीं पा रहा था। गले से आवाज ही नहीं निकल रही थी। डर के मारे पूरा जिस्म कांप रहा था और संजोग दरवाजे पर किसी की फुसफुसाहट साफ साफ सुनाई पड़ रही थी। अब तो डर के मारे हालत खराब हो चुकी थी।
गले से आवाज आना बंद हो चुका था, जिस्म कांप रहे थे। मैं चद्दर ताने हुए अंदर से सब कुछ देख रहा था और सुनने की कोशिश कर रहा था, क्या कोई दरवाजा तोड़कर या कोई प्रेत भूत घर में तो नहीं घुस गया, या मुझे कुछ कर तो नहीं देगा। सोचते सोचते मुझे नींद आ गई। अचानक दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक हुई, धमधम की आवाज हुई दरवाजे पर। मेरी आंखें खुली, मैंने घड़ी की तरफ देखा, सुबह के छह बज रहे थे। बाहर से चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। मैंने जल्दी जल्दी दरवाजा खोला, देखा बाहर भीड़ लगी हुई थी। मेरा भाई मुझे गुस्से से देख रहा था और सभी घर में इधर उधर घूम रहे थे। जब मुझे जानकारी हुई बात की तो पता चला कि रात में कोई चोर मेरे घर में चोरी करने के इरादे से घुसा और कुछ सामान चोरी कर कर भाग गया। वो चोर ही था जो रात में फुसफुसा रहा था और छत पर इधर से उधर भाग रहा था, मुझे डराने की कोशिश कर रहा था ताकि मैं घर से ना निकलूं। और आहट देखकर तो मुझे और डर लग रहा था और डर के कारण घर में चोरी हो गई। अच्छा हुआ कि घर वाले जो गहने थे वो लेकर अपने साथ गए थे पहनकर, जिससे गहने बच गए, और जो नकदी थे वो मेरे घर में थे जिसमें मैं सो रहा था, इसलिए चोर उसमें ना घुसे। बाहर जो भी कुछ उनको मिला छोटा मोटा सामान वो लेकर वो भाग गए। इसलिए हमारे घर में चोरी तो हुई लेकिन ना के बराबर। मैं था इसलिए चोरी नहीं हुई, लेकिन मैं डरा हुआ था इसलिए चोरी हुई। अगर मैं डरा ना होता और घर से निकलकर मैंने देखा होता कि कौन है तो चोरी ना हुई होती, लेकिन हो सकता था मेरी जान चली जाती। सो डर के कारण मेरी जान भी बच गई, मैं सोचता हूं, या डर के कारण मेरे घर में चोरी भी हो गई। कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अब मेरे कुछ प्यारे सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम मैं लेना चाहूंगा। Shashwat Pandey, Sushank Sahu, Harpal Pawar, real scary story, technical Ashish, Suman Das, Abhishek Kumar, tiger Babu, Pihu Singh, Mamta Singh Mahajan, Shailesh Suman, Anand Raj, Syed Kajir Nazmi, Pawan Kumar Mehra, R K Tapas और राहुल महतो। ये मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं जो हर बार हमें कमेंट करते हैं। आप भी कमेंट करें, अगली वीडियो में आपका भी नाम होगा। इसी प्रकार की कहानी मैं लाता रहता हूं। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें, धन्यवाद।